आज की वीडियो में हम यूरिन से संबंधित कुछ प्रॉब्लम्स के बारे में बात करने वाले हैं, जैसे कि Polyuria, जिसमें कि किसी को बार बार पेशाब करने के लिए जाना पड़ता है। तो ऐसा क्यों होता है और डॉक्टर इसमें कौन सी मेडिसिन देते हैं, आज की वीडियो में हम उसी के बारे में बात करने वाले हैं। आ, तो पहले हम बात करते हैं if there is burning sensation, fever और चिल्स। यदि आपको बार बार पेशाब करने के लिए जाना पड़ता है और पेशाब करते समय आपको जलन होती है और साथ में बुखार या फिर ठंड भी लगती है, तो ये सभी यूटीआई या फिर यूरिनरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन के सिम्टम्स होते हैं, यानी कि आपको इन्फेक्शन हो चुका है। तो ऐसे में डॉक्टर कौन सी मेडिसिन देते हैं उसके बारे में हम जान लेते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले नॉरफ्लॉक्स 400 mg की टैबलेट दी जाती है। इसकी पिक्चर हमने यहाँ पर लगाई हुई है। और इसकी डोज क्या होती है, तो ये आपको दिन में दो बार यानी कि बीडी लेनी होती है और डॉक्टर आपको ये पाँच से दस दिन तक लेने के लिए बोलते हैं। ये आपकी कंडीशन पर डिपेंड करता है कि आपको इसकी कितनी डोज लेनी है और कब तक लेनी है, ये आपके डॉक्टर डिसाइड करते हैं। और आपको नॉरफ्लॉक्स के स्थान पर लिवोफ्लॉक्सासिन 400 mg tablet भी दी जा सकती है। यहाँ पर हमने इसकी पिक्चर लगाई हुई है। और इसकी डोज क्या होती है, तो ये आपको दिन में एक बार यानी कि ओडी लेनी होती है और आपको ये सात से दस दिन तक दी जाती है। तो कब तक लेनी है ये आपके डॉक्टर डिसाइड करते हैं। और टैबलेट के साथ में कभी-कभी आपको एक सिरप भी दिया जाता है, जैसे कि सिटाल सिरप। तो ये एक एल्कलाइज़र होता है। तो आपको इसे लेना कैसे होता है, आपको इसकी एक चम्मच एक गिलास पानी में दिन में तीन बार लेनी होती है। तो इससे आपका जो यूटीआई है या फिर इन्फेक्शन है वो बहुत ही जल्दी ठीक हो जाता है। और इन्फेक्शन हो जाने पर आपको ज़्यादा पानी या फिर फ्लूइड्स पीने की सलाह दी जाती है, इसलिए आपको ज़्यादा पानी या फिर फ्लूइड्स पीना है जिससे आपका इन्फेक्शन जल्दी ठीक हो जाएगा। और देखिए, किसी को प्रॉब्लम होने पर डॉक्टर तुरंत मेडिसिन स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन यदि तीन से चार दिन में जलन ख़त्म नहीं होती है या बर्निंग ख़त्म नहीं होती है तो ऐसे में कुछ टेस्ट कराया जाता है, जैसे कि ऐसे में यूरिन कल्चर टेस्ट कराया जा सकता है या फिर एक्सरे भी कराया जाता है। तो इसके लिए के यू बी एक्सरे कराया जाता है। के यू बी की फुल फॉर्म होती है किडनी यूरेटर एंड ब्लेडर, जिसमें हमारे किडनी से लेकर हमारे पेशाब की थैली तक का एक्सरे या फिर अल्ट्रासाउंड कराया जाता है, जिससे कि हम प्रॉब्लम को जान पाते हैं। अब हम जान लेते हैं if there is no burning sensation only frequency. यदि किसी को बर्निंग सेंसेशन या फिर पेशाब करते समय जलन नहीं होती है, केवल उसे बार बार पेशाब लगता है या फिर बार बार पेशाब करने के लिए जाना पड़ता है, तो ऐसे में हम क्या सोच सकते हैं? तो ऐसे में हम डायबिटीज़ या फिर शुगर के बारे में सोच सकते हैं, क्योंकि शुगर हो जाने पर हमें बार बार पेशाब करने के लिए जाना पड़ता है। तो ऐसा होने पर हम मरीज का शुगर का टेस्ट कराते हैं। इसके लिए हम फास्टिंग या फिर पीपी यानी कि खाना खाने के दो घंटे के बाद की शुगर चेक कर सकते हैं। अब यहाँ पर हमारा केस नंबर थ्री है, if frequency is mainly at night with poor urine stream in elderly male patient. यानी कि यदि किसी को जो पेशाब है मैक्सिमम रात में होता है, यानी कि उसे रात में बार बार पेशाब करने के लिए जाना पड़ता है, लेकिन उसका पेशाब सही से नहीं होता है या फिर रुक रुक के होता है, और स्पेशली ऐसे लोगों में होता है जो कि जिनकी उम्र ज़्यादा है या फिर जो बूढ़े लोग हैं, तो ऐसे में हम प्रोस्टेट के बारे में सोच सकते हैं, यानी कि उसका प्रोस्टेट का साइज़ बढ़ चुका है। तो ये क्या होता है उसके बारे में हम पहले जान लेते हैं।
देखिए, ये हमारे पेशाब की थैली है और नीचे ये हमारे पेशाब की नली है जहाँ से हम पेशाब करते हैं। तो इस पेशाब की नली के दोनों तरफ एक ग्लैंड पाई जाती है जिसे कि हम प्रोस्टेट ग्लैंड कहते हैं। लेकिन आप देख पा रहे हैं इस इमेज में इस प्रोस्टेट ग्लैंड का साइज़ बढ़ चुका है। तो कभी-कभी जो बूढ़े लोग होते हैं या फिर जिनकी एज बढ़ जाती है तो उनमें इसका साइज़ बढ़ जाता है, जिससे ये ग्लैंड इस नली पर दबाव डालती है, इस नली पर इस तरह से दबाव डालती है, दोनों तरफ से दबाव डालती है, जिससे हमें पेशाब सही से नहीं होता है या फिर पेशाब वापस से इस थैली में चला जाता है और बूंद बूंद करके होता है। और ऐसे मरीज को बार बार पेशाब करने के लिए जाना पड़ता है, लेकिन उससे पेशाब तब भी नहीं होता है। तो इसे हम कहते हैं एनलार्ज प्रोस्टेट या फिर BPH। BPH की फुल फॉर्म होती है बिनाइन प्रोस्टेट हाइपरप्लेसिया, और जिसमें प्रोस्टेट ग्लैंड का साइज़ बढ़ जाता है। तो ऐसे में डॉक्टर कौन सी मेडिसिन देते हैं उसके बारे में हम जान लेते हैं। तो ऐसे में यूरीमैक्स 0.4 mg tablet दी जाती है, जिसका सॉल्ट नेम है टैम्सुलोसिन। तो ये टैबलेट दी जाती है। ये टैबलेट रात को खाना खाने से पहले दी जाती है और इसी के साथ में सीटल सिरप भी दिया जाता है, जिसे कि एक चम्मच पानी में मिलाकर दिन में तीन बार लेना होता है। तो इससे मरीज को काफ़ी आराम मिलता है। और इसके लिए एक आयुर्वेदिक मेडिसिन का इस्तेमाल भी किया जाता है, जो कि इसमें बहुत ही अच्छा काम करती है। इसका नाम है टैबलेट हिम्प्लेजिया, जिसे कि हिमालय कंपनी द्वारा बनाया जाता है। इसकी एक टैबलेट दिन में दो बार लेनी होती है। अब यहाँ पर हम कुछ ऐसे केस के बारे में बात कर लेते हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए या फिर आप जान सकते हैं कि उन्हें क्या प्रॉब्लम हो चुकी है। तो यहाँ पर हमारा केस नंबर वन है elderly male with frequency urine, यानी कि कोई ऐसा व्यक्ति है जिसकी एज ज़्यादा है या फिर बूढ़ा है और उसे बार बार पेशाब जाना पड़ रहा है। तो ऐसे में आप डायबिटीज़ या फिर एनलार्ज प्रोस्टेट के बारे में सोच सकते हैं, यानी कि या तो उन्हें शुगर की प्रॉब्लम है या फिर जो उनका प्रोस्टेट का साइज़ है वो बढ़ चुका है। इसके बाद यहाँ पर हमारा दूसरा केस है a patient presenting with very severe urethral pain and urine falls drop by drop with straining, यानी कि यदि किसी मरीज के पेशाब के रास्ते में काफ़ी दर्द है और उसका जो पेशाब है वो बूंद बूंद करके आ रहा है और उसे पेशाब करते समय काफ़ी परेशानी हो रही है, तो ऐसे में आप पथरी के बारे में सोच सकते हैं, यानी कि जो उसकी पथरी थी वो आकर पेशाब के रास्ते में फंस चुकी है, जिससे उसे ये प्रॉब्लम हो रही है। तो यहाँ पर हमने लगभग सभी Polyuria के केसेस के बारे में बात कर लिया है और उनके कारण को भी जान लिया है। तो ये आपको पता होना चाहिए। यदि आप डॉक्टर नहीं हैं तो आपको कोई भी मेडिसिन खुद से इस्तेमाल नहीं करनी है, क्योंकि हर केस में मेडिसिन की डोज और उस उसे कैसे लेना है वो सभी चीज़ें अलग हो सकती हैं। Thank you very much.